Hello friends, welcome to GS Zone. आज मैं एक स्पेशल और एग्ज़ाम फ्रेंडली एपिसोड लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। मैंने इस एपिसोड को एग्ज़ाम फ्रेंडली इसलिए कहा है कि ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताएँ जितनी भी टेनिस की होती हैं, उससे अमूमन सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं में एक प्रश्न पूछे जाने की संभावना होती है। और इस वर्ष अमेरिकी ओपन प्रतियोगिता की समाप्ति के साथ ही सभी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताएँ संपन्न हो चुकी हैं। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, चारों ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताओं के नाम यहाँ पर दिए गए हैं और उन पर एक क्रम भी अंकित है। और यह यहाँ पर जो क्रम जिस प्रतियोगिता पर अंकित है, उसी क्रम में यह प्रतियोगिताएँ आयोजित भी की जाती हैं। अर्थात ऑस्ट्रेलियन ओपन सबसे पहले आयोजित होता है वर्ष में, उसके बाद फ्रेंच ओपन फ्रेंच ओपन के बाद विम्बलडन तीसरे क्रम पर आयोजित होता है और वर्ष का अंतिम ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता अमेरिकी ओपन अर्थात यूएस ओपन होता है। तो आइए अब हम सभी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताओं पर बारी बारी से नज़र डालते हैं। सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन, इसके पुरुष एकल वर्ग के विजेता हैं नोवाक जोकोविच, जो सर्बिया के निवासी हैं और विश्व नंबर एक खिलाड़ी भी हैं अभी ये वर्तमान में। और इन्होंने फाइनल में रूस के खिलाड़ी डेनियल मेदवेदेव को पराजित किया था। तो इस प्रतियोगिता के उप विजेता रहे हैं डेनियल मेदवेदेव। इसी प्रकार महिला एकल विजेता का खिताब नाओमी ओसाका, जो जापान की खिलाड़ी हैं, इन्होंने जीता, जबकि इस प्रतियोगिता की उप विजेता रही हैं जेनिफर ब्रेडी, जो अमेरिका की हैं। आइए अब हम ऑस्ट्रेलियन ओपन के कुछ प्रमुख तथ्यों पर नज़र डालते हैं। जैसे इसकी शुरुआत 1905 ईस्वी में हुई थी। ग्रैंड स्लैम का क्रम पहला है, अर्थात वर्ष में सबसे पहला ग्रैंड स्लैम ऑस्ट्रेलियन ओपन ही खेला जाता है। खेल का स्थान मेलबोर्न, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी वैसे कैनबरा है, परंतु यह प्रतियोगिता मेलबोर्न शहर में आयोजित की जाती है और मैदान का प्रकार हार्ड कोर्ट, अर्थात इसका जो खेलने का जो सतह है वह हार्ड कोर्ट होता है, जिसको एस्ट्रोटर्फ भी कहा जाता है। कई प्रतियोगिताएं अन्य तरह के कोर्ट पर खेली जाती हैं, अन्य तरह की सतह पर खेली जाती हैं, इसलिए यह सवाल पूछा भी जाता है कि कौन सी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताएं किस तरह के मैदान पर आयोजित की जाती हैं। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन हार्ड कोर्ट पर आयोजित होता है और इसके आयोजन की शुरुआत का समय है जनवरी का तीसरा सप्ताह। आइए अब हम अगले ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता पर नज़र डालते हैं। अगला ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता है फ्रेंच ओपन, जिसका पुरुष एकल विजेता है नोवाक जोकोविच, अर्थात ऑस्ट्रेलियन ओपन के जो पुरुष वर्ग में एकल विजेता है वही उन्होंने ही फ्रेंच ओपन का भी पुरुष एकल खिताब जीता। और इस प्रतियोगिता में उपविजेता रहे हैं यूनान के खिलाड़ी स्टेफानोस सित्सिपास। इसी प्रकार महिला एकल में विजेता रही हैं बारबोरा क्रेजिकोवा, जो चेक गणराज्य की खिलाड़ी हैं, चेक रिपब्लिक।
और इस प्रतियोगिता में उप विजेता रही हैं अनास्तासिया पावलीचेंकोवा, जो रूस की खिलाड़ी हैं। आइए अब हम फ्रेंच ओपन से संबंधित कुछ तथ्यों पर नज़र डालते हैं। फ्रेंच ओपन की शुरुआत अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुई थी और ग्रैंड स्लैम का क्रम इसका जो है वो द्वितीय है, अर्थात ऑस्ट्रेलियन ओपन के बाद दूसरे नंबर पर यह ग्रैंड स्लैम आयोजित किया जाता है। और खेल का मैदान पेरिस, फ्रांस में है। इसके मैदान को स्टेड रोला गैरोस भी के नाम से भी जाना जाता है। मैदान का प्रकार है मिट्टी का कोर्ट अर्थात क्ले कोर्ट। हालांकि इसके मिट्टी का रंग लाल होता है और यह प्रश्न भी कई बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं कि लाल मिट्टी पर कौन सा ग्रैंड स्लैम आयोजित होता है। तो आप ध्यान में रखेंगे, ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताओं में फ्रेंच ओपन लाल मिट्टी पर आयोजित किया जाता है और इसके आयोजन की शुरुआत होती है मई के अंतिम सप्ताह में। आइए अब अगले ग्रैंड स्लैम पर ध्यान देते हैं। अगला ग्रैंड स्लैम है विंबलडन। इसके विजेता भी हैं पुरुष एकल विजेता नोवाक जोकोविच। अर्थात अब तक हमने जिन तीन ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताओं को देखा है उन तीनों में पुरुष एकल विजेता का खिताब नोवाक जोकोविच ने ही जीता है। और इस विंबलडन ग्रैंड स्लैम के पुरुष एकल उप विजेता हैं माटेओ बेरेटिनी, जो इटली के खिलाड़ी हैं। इसी प्रकार महिला एकल विजेता हैं एस्ले बार्टी, जो ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली हैं और इस प्रतियोगिता में उप विजेता रही हैं महिला एकल वर्ग में कैरोलिना प्लिस्कोवा, जो चेक गणराज्य की खिलाड़ी हैं। अब हम विंबलडन से संबंधित कुछ तथ्यों पर ध्यान देते हैं। इसकी शुरुआत 1877 में ईस्वी में हुई थी। अर्थात जितनी भी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताएं आयोजित होती हैं उनमें सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता विंबलडन ही है और यह सभी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताओं में सबसे अधिक प्रेस्टिजियस अर्थात प्रतिष्ठित प्रतियोगिता भी माना जाता है। इसका ग्रैंड स्लैम का जो क्रम है वह तृतीय है, अर्थात ऑस्ट्रेलियन ओपन के बाद फ्रेंच ओपन और फ्रेंच ओपन के बाद तीसरे नंबर पर वर्ष में विंबलडन का आयोजन किया जाता है। और मैदान का प्रकार घास का कोर्ट अर्थात ग्रास कोर्ट, यह एकमात्र ऐसी प्रतियोगिता है जो घास के मैदान पर खेली जाती है। और यह प्रश्न भी कई बार पूछा गया है कि घास पर, घास के कोर्ट पर या घास के मैदान पर कौन सी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता आयोजित की जाती है, तो इसका ध्यान रखेंगे आप, इसका जवाब होगा विंबलडन। और आयोजन की शुरुआत है जून का अंतिम सप्ताह। अब आइए हम वर्ष के अंतिम ग्रैंड स्लैम पर नजर, नज़र डालते हैं। वर्ष का अंतिम ग्रैंड स्लैम होता है अमेरिकी ओपन, जिसका पुरुष एकल विजेता का खिताब जीता है डेनियल मेदवेदेव ने, जो रूस के रहने वाले हैं। हालांकि नोवाक जोकोविच इसके उपविजेता रहे हैं, लेकिन ऐसा माना जा रहा था कि नोवाक जोकोविच इस बार चारों ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताओं के विजेता बनेंगे, ऐसी संभावना थी, परंतु अंतिम ग्रैंड स्लैम में उन्हें हार का सामना करना पड़ा फाइनल में, और रूस के खिलाड़ी डेनियल मेडवेडेव ने उन्हें फाइनल में पराजित कर दिया। और इसी प्रकार महिला एकल की विजेता है इम्मा रादुकानु, जो ब्रिटेन की हैं। ये मात्र 19 साल की खिलाड़ी हैं और पहली बार किसी ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता के सेमीफाइनल तक पहुंचने में सफल हुई थी और अंततः इन्होंने प्रतियोगिता का एकल महिला खिताब जीतने में सफलता प्राप्त की। और इन्होंने फाइनल में जिस खिलाड़ी को हराया उस खिलाड़ी का नाम है लीला फर्नांडीज, जो कनाडा की रहने वाली हैं। आइए अब अमेरिकी ओपन से संबंधित कुछ तथ्यों पर नज़र डालते हैं। इसकी शुरुआत हुई थी अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। ग्रैंड स्लैम का क्रम चतुर्थ अर्थात अंतिम चार ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताओं में चौथे नंबर पर यह प्रतियोगिता आयोजित की जाती है। और खेल का स्थान जो है वह न्यूयॉर्क अमेरिका में, वहाँ की राजधानी अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी जैसा आप जानते होंगे, परंतु यह प्रतियोगिता न्यूयॉर्क शहर में आयोजित की जाती है। और मैदान का कोर्ट हार्ड कोर्ट, जो ऑस्ट्रेलियन ओपन का जो मैदान होता है जिस प्रकार का, उसी प्रकार का मैदान अमेरिकन ओपन में भी है। तो ध्यान रखेंगे कि ऑस्ट्रेलियन और अमेरिकन दोनों का जो मैदान का प्रकार होता है वो हार्ड कोर्ट है, जबकि फ्रेंच ओपन जो है वह क्ले कोर्ट अर्थात मिट्टी के कोर्ट पर खेला जाता है, जबकि विंबलडन घास के मैदान पर खेला जाता है। और अमेरिकन ओपन की शुरुआत होती है अगस्त के अंतिम सप्ताह में और यह सितंबर के प्रथम या द्वितीय सप्ताह तक यह खेला जाता है। तो इस प्रकार हमने चारों ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिताओं के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी देने का प्रयास किया इस वर्ष 2021 ईस्वी के संबंध में, और निश्चित रूप से यह आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में मददगार साबित होगा। तो इस एपिसोड के बारे में आप अपना कीमती सुझाव अवश्य देंगे कमेंट बॉक्स में। धन्यवाद।